दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ या भी MNC Companies के बार में आज की वीडियो में मैं आपके साथ डीटेल में बात शेयर करने वालों कि Exactly Company को हम MNC Company कब बोलना चाहिए MNC Company के definition क्या होती और exactly MNC Company में जाने के आपको क्या फाइदे होते तो इस वीडियो को शुरू से ले करन तक ज़रू देखिए दोस्तों हर एक वो इंसान जो चॉप करना चाहता है वो अपने आपको MNC Company में देखना चाहता है क्योंकि दोस्तों देखिए MNC Company में जाने के अपने कुछ अलग आ जाने के इसके बारे में वीडियो के एंड में बात करेंगे सबसे पहले बात करती exactly company MNC Company है या फिर नहीं इसको कैसे decide करेंगे क्योंकि लोगों से आप पूछोगे ये company MNC Company है या फिर नहीं तो लोग आपको अलग जवाब देंगे कुछ लोग बोलोगे MNC Company है कुछ लोग बोलोगे ये company MNC Company नहीं है तो exactly MNC Company के definition क्या होती है और MNC Company हम किस basis क्यों पर decide करते हैं तो दोस्तों देखिए यहाँ पर MNC Company की simple definition आज करेंगे यह definition यह exactly यह company सब्सक्राइब करेंगे इंडिया में और वही same company अगर अमेरिका में, चाइना में, जर्मनी में, कैनाडा में तो उसे बुला जाता है MNC Company यह definition है दोस्तों यह आदी सच है क्योंकि यह definition है यह उन companies के उपर बोल सकते apply होती है जिन companies के budgets बहुत बड़े जैसे कर मैं बात करूँ जियस के pharmaceuticals, Johnson & Johnson लेकिन कुछ companies ऐसे भी होती है जो आपको शायद उन companies के unit बागी के countries में directly नहीं दिखेंगे लेकिन उन companies के tie-ups होते हैं लेकिन सब्सक्राइब मैं बात करूँ यहां पर अगर मान लिजे इंडाय में एक company है जो मैंने डाली है जिए बहुत छोटी से startup है और मान लिजे अगर अमेरिका होई बड़ी Johnson & Johnson का startup है और उसे लग रहा है कि यह जो competitor company है इसका startup तो बहुत चोटा है क्यों नहीं इसके साथ tie-up किया जाए उसके साथ tie-up करके हमारी company के market को capture किया जाए उस वक में क्या करेगी company मेरे साथ contact करके मेरे company के साथ tie-up करेगी मेरे company के साथ tie-up करेगी MNC company है या फिर नहीं तो लोग आपको अकसर बोलोंगे यह company MNC company नहीं है कुछ लोग इसके बार में पता भी नहीं होता तो exactly यह company जिसके foreign relations या फिर foreign के साथ tie-up से foreign parent companies के साथ foreign friend companies के साथ तो इस सारी companies को MNC companies बोला जाता है तो इस बात यह आपको हमेशा ध्यान में रखने चाहिए कि एक जो company के website के उपर आप फार्मसुटिकल के website के उपर जब आप जाओगे तो वहाँ पे आपको हरमेशे एक बात notice करनों के मिले कि वहाँ पे companies के बलग-लग foundations और चीज़े दे के दिए अब कión चाहिए यहां यहां ब ही दोस्तो दूसरी बात ही आथी कि मेनसी जाने की क्या पाइदे होती है कि क्शे करने का हर एक का सपना होता है और सबसे बेली बात आती है यहाँ पे salary की salary आपको अच्छी होती है लुक्रेटिव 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 बोली जाती है यहाँ पे MNC companies में आपको opportunities बहुत जादा होती है opportunities in the sense देवाब वहाँ पे उस company में senior level पे जाओगी senior post पे जाओगी तो वहाँ पे आपको position अलग बन जाती है वहाँ पे अगर आप senior बन जाते हो तो आपको foreign में जाने की chances होती है बहुत लोग होते हैं जो इंड़ाय में जॉब करने के बाद 6-7-8 साल के बाद उन्हें foreign में जा जादा होती है यहां पे दीसरी बात आती है exposure यहां पे exposure आपको बाकिये country के बाकिये company का अकॉड़िंग जादा मलता है क्योंकि दोसों जब MNC company में जब आप जब करते हैं तो वहाँ पे चीज़े बहुत अलग होती है आज के लोकल अगर अगर कोई startup है और अगर कोई दू अगर आप देखने को मिलते हैं तो बाकिये country बाकिये company में चाहने के बाद अगर आप ऐसी company में काम करके आयो जो company बहुत बढ़ी है तो आपको एकस्पोजर आपको opportunities बाकिये दूसरी companies भी बहुत देना चाहती है यह ता अज के वीडियो अगर आपको वीडियो थोड़ा तो धन्यवाद दोस्तों यह वीडियो देखने दन्यवाद